नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज Ashima Mahajan Hindi learning channel पर लेकर आई है school morning assembly anchoring script in Sanskrit. जी हाँ, संस्कृत में यानी कि अपनी देव भाषा में मंच संचालन किस प्रकार से करना है उसकी स्क्रिप्ट रिटर्न में आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। वीडियो पसंद आए लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। जिस प्रकार से आप हिंदी में शुरुआत करते हैं नमस्कार करके, आदरणीय प्रिंसिपल महोदय, अध्यापकगण एवं यहाँ उपस्थित समस्त श्रोतागण, आज की खुशहाल सभा में आप सबका स्वागत है। आज की प्रार्थना सभा का विषय है कला, तो इसको संस्कृत में किस प्रकार से करेंगे ये आपको लिखकर हमने दिया है। इस प्रकार से बोलेंगे बच्चे, नमस्कार है आदरणीय प्रधानाध्यापक महोदय, शिक्षकगण, अत्र उपस्थिता श्रोतारय, असिमन सुखद प्रभाते भवतां सर्वेषां स्वागतम। अद्यतनस्य प्रार्थना सभाया विषय कला अस्ति। जैसे बोलते हैं आठवीं कक्षा की छात्रा मैं अन्वी और मैं नमन दत्ता, इस प्रकार से आप मंच संचालन करते हैं। आज की प्रार्थना सभा अपनी देव भाषा में संचालन करने जा रहे हैं, तो आप इस प्रकार से संस्कृत में बोलेंगे। अष्टम वर्गस्य छात्रा अहम अन्वी, फिर दूसरा बच्चा बोलेगा अहम नमन दत्तो च अद्यत्वस्य प्रार्थना सभां स्वदेव भाषायां संचालितुं गच्छावै। इसके बाद गायत्री मंत्र के उच्चारण के लिए जिस प्रकार आप सब बच्चे बोलते हैं, तो गायत्री मंत्र के लिए आप <clears throat> इस प्रकार से बोलेंगे। आगच्छन्तु, आइए, गायत्री मंत्र से उच्चारण सह प्रार्थना सभाया शुभारंभम कुरु। गायत्री मंत्र के उच्चारण के साथ प्रार्थना सभा का शुभारंभ करें। ओके, इसके बाद जब आप प्लेज के लिए बुलाते हैं बच्चों को तो आप बोलेंगे राष्ट्र प्रतिज्ञाया प्रतिज्ञा मंचे सर्वे आगच्छेयु। राष्ट्र प्रतिज्ञा के लिए सभी प्रतिज्ञावस्था में आ जाए। उसके बाद संस्कृत में प्लेज बोलेंगे, किस प्रकार से बोलेंगे? भारतम अस्माकम मातृभूमि, बच्चा भी आपके पीछे बोलेगा भारतम अस्माकम मातृभूमि, भारतीय सर्वे अस्माकम भ्रातरः, इयं मातृभूमि प्राणेभ्यो अपि प्रियतरा भवति, अस्या समृद्धो विविध संस्कृतो च वयम् अभिमन्याहे, वयमस्य सुयोग्य अधिकारिणो भवितुं सदा प्रयतमाना भवेम, वयम् अस्माकं मातापितरो गुरुश्च समानेयं सर्वेभ्यः शिष्टतया व्यवहरेम, भारतं भारतीयाश्च विश्वासपात्रतां प्रतिजानीमहे, तेषामेव कल्याणे समृद्धो च अस्माकं सुखं निहितम् अस्ति। यानी कि जिस तरह स्लैश दिया गया है, आप पहले स्लैश के पहले जितने वर्ड्स आ रहे हैं उसी को बोलिएगा, उसी का उच्चारण बच्चा आपके पीछे करेगा। ओके, <clears throat> उसके बाद प्लेज के बाद अगर आपके स्कूल में कोई प्रार्थना करवाई जा रही है तो प्रार्थना के लिए आप इस प्रकार से बोल सकते हैं, संगीत वह भाषा है जिसे पूरी दुनिया समझती है। संगीत को ईश्वर का वरदान बताया है। तो आइए उस ईश्वर को नमन करते हैं जिसने हमें मधुर संगीत सुनने के लिए कान दिए हैं। तो मैंने संस्कृत में लिख दिया है, संगीतम या भाषा समग्रम जगत अवगच्छति, संगीतम ईश्वरस्य दानम इति कथ्यते। अतः यह ईश्वर है अस्मान् सुरील संगीतम श्रोतुम कर्णम दत्तवान तस्मै नमामः। ओके स्टूडेंट्स, उसके बाद <clears throat> सुविचार के लिए जब आप मंच पे किसी को बुलाएंगे तो आप इस प्रकार से भी शुरू कर सकते हैं, यद भावम तद भवति। आप जैसा सोचते हैं वैसा ही बन जाते हैं। ओके, फिर आप बोलेंगे विचार का जीव विचार जीवन का मार्गदर्शन करते हैं, इसलिए अब विचार जानिए। अनुचिंतनम जीवने मार्गदर्शनम करोति, अतः अधुना अनुचिंतनम जानी मैं। तो आज का सुविचार जैसे कोई बच्चा प्रस्तुत करने जा रहा है तो बोलेंगे आज का सुविचार भास्कर प्रस्तुत करने जा रहा है। नमस्कार, मैं भास्कर, आठवीं कक्षा का छात्र, आपके सामने आज का विचार प्रस्तुत करने के लिए जा रहा हूँ। तो आता हूँ जा इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो आप लिखेंगे संस्कृत में कैसे, अद्यतनम सुविचार है भास्कर है प्रस्तुम प्रस्तुतम कर्तुम गच्छति। नमस्कार है, अहम भास्कर है, अष्टमी कक्षाया छात्र है, भवतः समुखे, भवतः का मतलब होता है आपके, समुखे मतलब सामने, भवतः समुखे अद्यतनम विचारम प्रस्तुतम कर्तुम गच्छामि। ओके, इसके बाद अगर आपके स्कूल में कोई नाटक करवाया जा रहा है, क्योंकि टॉपिक हमारा कला है इसलिए दो कलाकार से रिलेटेड अगर आपके स्कूल में कोई नाटक करवाना चाहे तो उसकी स्टार्टिंग लाइन आप इस प्रकार से कर सकते हैं, अद्यतनस्य प्रार्थना सभाया विषय कला अस्ति। क्योंकि आज की प्रार्थना सभा का विषय है कला, इसलिए आज हमारे बच्चे दो कलाकार विषय पर एक लघु नाटक प्रस्तुत करने जा रहे हैं। अतः अद्य अस्माकं बालकौ द्वौ कलाकारौ सिमन विषये लघु नाटकं प्रस्तुतं कर्तुं गच्छतः। ऊंचे ताली वादनेन तस्य स्वागतम कुर्वन्तु। जोरदार तालियों से उनका स्वागत किया जाए। इसके बाद आप दो कलाकार जो उसका नाटक है उसको प्रस्तुत कर सकते हैं। अगर आपको ये नाटक नहीं पता है तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दूंगी, जिस कहानी को आप सुनकर बच्चों को ये नाटक प्रस्तुत करने के लिए दे सकते हैं। आज के समाचार के लिए हम जिस प्रकार से कहते हैं <clears throat> कि हम देश के किसी भी कोने में रहें, परंतु प्रत्येक राज्य प्रत्येक देश की वार्ता यानी कि बातचीत जानने की हमें जिज्ञासा रहती है। इसी उत्सुकता के साथ आठवीं कक्षा का छात्र आज के नवीनतम समाचार प्रस्तुत करने जा रहे हैं। तो हम संस्कृत में लिखेंगे, वयं भारतस्य कस्मिन्नपि कोणे निवसन्ते निवसन्तन भवेम, परं प्रत्येकस्य राज्यस्य प्रत्येकस्य देशस्य च वार्ता ज्ञातुं वयं जिज्ञासु स्मः। एतेन उत्सुकतायाः सह अष्टम वर्गस्य राजकुमारः अद्यतनं नवीनतमं वार्ताम् उपस्थाप्यति।
तो जैसे आप बोलते हैं ना आज का राष्ट्रीय समाचार, तो आप बोलेंगे अद्यतनम राष्ट्रीय वार्ता, अद्यतनम अंतर्राष्ट्रीय वार्ता, अद्यतनम क्रीड़ा वार्ता, मनोरंजन समाचार। धन्यवाद। अगर आपको आसानी से संस्कृत में ही समाचार मिल जाते हैं तो आप प्रस्तुत कर सकते हैं, नहीं तो ये हेडिंग देकर अद्यतनम राष्ट्रीय वार्ता तो आप हिंदी में भी अपना राष्ट्रीय समाचार प्रस्तुत कर सकते हैं। वंदे मातरम, जब भी आप प्रस्तुत करने के लिए वंदे मातरम खड़े होते हैं बच्चे, क्योंकि अब प्रार्थना सभा को विराम देना है, तो आप किस प्रकार से बोलेंगे कि हमारा राष्ट्रीय गीत हमारे राष्ट्र का वैभव, सौंदर्य, समृद्धि और धरोहर की याद दिलाता है, इसलिए प्रत्येक नागरिक के अंदर देशभक्ति का भाव दिखाई देता है। वंदे अर्थात वंदनाम करोमि, मैं वंदना करता हूँ। मातरम शब्द का अर्थ है, मातरम शब्द का अर्थ है मातृभूमि को। आवाम सर्वे, हम सभी सावधान की मुद्रा में खड़े होकर भारत माता को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए राष्ट्रगीत गाते हैं। तो संस्कृत में किस प्रकार से बालक बोलेगा? अस्माकं राष्ट्रगीतम यत् अस्माकं राष्ट्रस्य वैभवं सौंदर्यं समृद्ध धरोहरं च स्मरणं करोति यत् प्रत्येकस्मिन् नागरिके देशभक्ति भावे प्रवर्तयति। वंदे अर्थात वंदनाम करोमि, मातरम शब्दस्य अर्थ है मातृभूमि। आवाम सर्वे सावधानता मुद्रायां स्थित्वा भारत मातु श्रद्धांजलिम अपरयन अर्पयन राष्ट्रगीतम गायामि। उसके बाद वंदे मातरम का गीत आप सब बच्चे एक साथ बोलेंगे, जिस प्रकार भी आपकी म्यूजिक टीचर ने आपको सिखाया है। उसके बाद जब आप बोलेंगे तो जिस तरह सभी कक्षाओं को आप कहते हैं ना कि सभी कक्षाएं अपनी अपनी कक्षा की ओर प्रस्थान करें सभी बच्चे, तो आप बोलेंगे सर्वे वर्गा स्व स्व वर्गम गच्छन्ति। ओके, और प्रार्थना सभा यहाँ समाप्त होती है, इसको आप इस प्रकार से बोलेंगे प्रार्थना सभा अत्रैव समाप्त है, सर्वे वर्गा स्व स्व वर्गम गच्छन्ति। तो सभी अपनी अपनी कक्षाओं की ओर चले जाएंगे। कमांड देने वाला बच्चा अपनी कमांड देगा और सारे बच्चे अपनी कक्षा की तरफ प्रस्थान करेंगे। धन्यवाद। यहीं पर Anchoring Script हुई फिनिश। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती है। बाकी इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबा लीजिए, क्योंकि हर एक टॉपिक पर Anchoring Script आपको इस चैनल पर मिलेगी। Okay, good bye.